बच्चों, आज आपका एक बार फिर से S J E C e-Classes में स्वागत है। आज आपको मैं हिंदी व्याकरण में पाठ एक भाषा के बारे में बताऊंगी। बच्चों, ये आपकी हिंदी व्याकरण की पुस्तक है। सुनो कहो कहा सुना, यही है भाषा, यही है भाषा। अब मैं आपको भाषा की परिभाषा बताने जा रही हूँ। बोल सुनकर, लिख पढ़कर मन की बात एक दूसरे को समझाना भाषा है। जैसे कि आप लोग अपनी बात अपनी माँ से कहते हैं और आपकी माँ सुनकर आपकी बात समझती हैं, यही भाषा है। भाषा के दो रूप होते हैं, मौखिक भाषा, लिखित भाषा। बच्चों, मौखिक भाषा वह भाषा होती है जिसमें हम अपनी बात बोलकर दूसरों तक पहुंचाते हैं, जैसे कि मोबाइल पर बात करना, समाचार सुनना आदि। बच्चों, मौखिक भाषा की परिभाषा और उसके उदाहरण द्वारा हमने मौखिक भाषा के बारे में जाना है। अब हम लिखित भाषा के बारे में जानेंगे। लिखित भाषा लिखित भाषा वह भाषा है जिसमें हम लिखकर या पढ़कर अपनी बात दूसरों तक पहुंचाते हैं या अपनी बात दूसरों को समझाते हैं, जैसे कि पुस्तक पढ़ना, पत्र लिखना आदि। आप पुस्तक में लिखी हुई बातों को पढ़कर ही समझते हैं ना, और अपनी बात आप लिखकर दूसरों को समझाते हैं, यही लिखित भाषा है। लिखित भाषा और मौखिक भाषा के अलावा हम लोग एक और भाषा का प्रयोग करते हैं, वह है सांकेतिक भाषा। जिस बात को हम संकेतों या इशारों के द्वारा दूसरों को समझाते हैं वह सांकेतिक भाषा कहलाती है। बच्चों, इस संसार में कई भाषाएं बोली जाती हैं, जैसे कि हिंदी, अंग्रेजी, अरबी, रूसी, जर्मन आदि। भारत में भी अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग भाषाएं बोली जाती हैं, जैसे कि तमिल, गुजराती, मराठी, पंजाबी, हिंदी आदि। अभी भी मैं हिंदी भाषा का प्रयोग कर रही हूँ।
आशा करती हूँ कि आज आपने भाषा के बारे में बताई गई जानकारी अच्छे से समझ ली होगी। लगातार सीखने के लिए S J E C e-Classes को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।